वेट बढ़ रहा है वजन बढ़ रहा है ये कफ के विक्रती है तो आप चाते हैं कि कफ का रोग ना आए मने वजन ना बढ़े आपका सरवी खासी जुकाम बुखार ना हो टॉंसल अउटिस की प्रॉबलम ना हो आखें हमेशा अच्छी रहें कान हमेशा अच्छे रहें तो क यह है कफ को संतुलित रखो और इसका सबसे सिंपल सूत्र है आहिलवेव में चीनी मत खाओ गुल खाओ गुल शक्र छोड़ दो यह शक्र सबसे खतरना चीज है जो कफ कफ की विक्रती का सबसे बड़ा कारण है शक्र आपको एक इंट्रेस्टिंग बात बताओ भारत ने ज हां यह बहुत बड़ी रिसर्च मैंने इस रिसर्च में बारे साल खराब किया पूरे डेटा इकत्य किये भारत देश के शुगर प्रड़क्शन जब से इस देश में हुआ और चीनी खाना हमने जब से शुरू किया ओवरवेट हम तभी से हुए उसके पहले भारत में कोई ओवरवेट नहीं था जब तक शुगर नहीं आई थी तब तक ये देश ओवरवेट नहीं था जब से शुगर आई importantes मोटे हो गए सब के पेट बाहर निकलना शुरू हो गए ये सब शुवर का दुश्परिनाम है शक्कर का दुश्परिनाम आप पूछोंगे क्यों ये जो शक्कर है न ये कभी भी डाइजेस्ट नहीं होती और जो चीज डाइजेस्ट नहीं होती वो टॉक्सिक वेस्ट में कनवर्ट होती तो कोलेस्टोल बढ़ता है और मुटापा आना शुरू होता है शक्कर के बारे में सरल बात एक पताता हूँ जो आपको समझ में आये जल्दे से हम खाना खाते हैं, लंच में या दिनर में, कितना भी हम खाना खाएं, सपोज हमने 200-300 ग्राम खाना खाया, लगबग इतना ही हम खा पाते हैं, उतना खाना खाने के बाद थोड़ा सा गुल खाईए, गुल, एक ग्राम, तो ये जो एक ग्राम गुल आपने खाया, ये आपके पूरे भोजन को विदिन 4 आवर्स चार घंटे में 100% डाइजिस्ट करा दे थोड़ा सा गुड़ गुड़ जो है ना बहुत बड़ा पाचक डाइजिस्टर है बहुत बड़ा पूर और आपने जो खाना खाया 200-300 ग्राम इसके पीछे आधा चम्म शुगर खा लीजे अब ये खाना आपको 8 घंटे तक हजम नहीं होगा शुगर खाने तो और जितना भोजन आपने किया है इसकी पूरी इनरजी हाफ टी स्पून शुगर को डाइजिस्ट करने में खर्च हो जाए शुगर उपी खराब मत खाये शुगर में सबसे बड़ी खराबी जानते ही क्या है जो क्यमीकल शुगर को बनानी में एस्तिमाल होते हैं सबसे खराब क्यमीकल यई है जिसके दिना कभी भी शुगर बन नहीं सकती और सुलफर जो है और गुर तो बाजार में अच्छा है, शुगर से तो सस्ता है, और गुर से भी अच्छी एक चीज मिलती है महाराश्टो में काकवी, काकवी खाईए, आप तो जानते हैं ना काकवी, वो तो सबसे अच्छी, काकवी को चार में डालिए, काकवी को दूप में डालिए, काकवी इसे सब बनता है तो या तो गुड़ लाइए नहीं तो काक में लाइए और गुड़ जब आप खरी देंगे बाजार से तो भ्यान से गुड़ खरी दिये जो जादा वाइट कलर का है सफेद वो गुड़ मत लाइए वो निर्मा वॉशिंग पाउदर से बनाए अब हुआ है ही भगा खराब है तो कौन सा गुड़ लाइं जो थोड़ा काला काला दिखता है गेहरे रंका होता है डार कलर का होता है लाल लाल दिखता है ली और जो अच्छा नहीं लगता है वही को है